हेलो स्टूडेंट्स, तो कल जो है सहायक लेखाकार का विज्ञापन भी आ चुका है उत्तराखंड लोक सेवा आयोग। इसमें विज्ञापन प्रकाशन हुआ है 28 अक्टूबर और ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तिथि आपकी 17 नवंबर की है। लगभग 20 दिन जो है आयोग हर परीक्षा के लिए फॉर्म भरने के लिए दे रहा है। अब इसमें कुछ ध्यान देने वाली बातें हैं जो सभी अभ्यर्थियों को ध्यान रखनी होती है, जिससे आपको भविष्य में दिक्कत ना हो। या कहीं किसी का क्या है कि गलत फॉर्म भर जाता है, गलत इन्फॉर्मेशन उसमें इनपुट हो जाती है, तो फिर आपको बाद तक टेंशन रहेगी पेपर निकालने के बाद भी। इसलिए उसमें बिल्कुल सही ढंग से अपना यानी ओएमआर यानी फॉर्म भरे, ठीक है। तो इसमें कुछ खास बातें जैसे बताई गई हैं। आरक्षण विषयक जो प्रमाण पत्र है वो आवेदन भरने की अंतिम तिथि तक धारित होना चाहिए। यानी अगर कोई S C, S T, O B C, E W S है, आरक्षण है, कुछ भी है, तो वो 17 नवंबर से पहले का आपके पास होना चाहिए। यानी अगर आप 17 नवंबर के बाद वाला लगाओगे, है ना, तो वो माना नहीं जाएगा इसमें। इसके अलावा 17 नवंबर 22 तक यानी आवेदन की अंतिम तिथि तक अनिवार्य शैक्षिक अर्हताएं अवश्य धारित करता हो। अभ्यर्थी के पास जो भी अनिवार्य अर्हता है वो ज़रूर होनी चाहिए इसकी। और उसमें अंतिम तिथि जो है वो कौन सी मानी जाएगी, अंक पत्र के निर्गत होने की तिथि, ठीक है। जब आपका अंक पत्र निर्गत हुआ है वो वाली तिथि को माना जाएगा। विज्ञापन के शर्तानुसार अगर अर्हता की पुष्टि नहीं होगी तो अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। इसकी जिम्मेदारी अभ्यर्थी की होगी। ये सब इसीलिए लिखा है कि कई छात्र क्या है पेपर निकाल लेते हैं लेकिन बाद में ऐसी चीज़ों में दिक्कत हो जाती है। सभी अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन के पूर्व विज्ञापन में समस्त निर्देशों को भली भांति अध्ययन कर लें। ऑनलाइन आवेदन पत्र को सही सही भरें। अपूर्ण आवेदन पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। फर्जी प्रमाण पत्र आदि से जो आवेदन करेंगे उन्हें पाँच वर्षों के लिए डिबार कर देंगे, यानी और उनके विरुद्ध अभियोग भी दर्ज हो सकता है, ठीक है। तो ये सब है। बाकी इन्फॉर्मेशन कुछ वही होती है जो हर पेपर में ही होती है। आपके फॉरेस्ट गार्ड में भी थी, पुलिस में भी थी, सब में ही वही थी। लिखित परीक्षा केंद्र और लिखित परीक्षा की सूचना आपको P S C dot U K dot G O V dot in ये वेबसाइट आपको देखती रहनी है समय समय पर। तो आपके यहाँ पे अब जिलावार पद निकले हुए देखो, सहायक लेखाकार अल्मोड़ा में, कोषागार जनपद अल्मोड़ा, इसमें है सत्रह रिक्तियाँ हैं, ठीक है, जिनमें से अनारक्षित हैं दस और महिला आरक्षण भी इसमें दिया हुआ है, यह है पाँच, यानी वही तीस परसेंट का इसमें रूल जो है वो लगा हुआ है। चंपावत में ग्यारह वैकेंसी है। आप इसमें सब कैटेगरी कैटेगरी अपने पीडीएफ के हिसाब से देख सकते हो। जिसके पास पीडीएफ उपलब्ध नहीं है वो मुझे मैसेज कर देना, तो उसे मैं भेज भेज दूंगा, ठीक है। Eight four three three four seven nine three zero six पर मैसेज कर सकते हो आप।
इसके अलावा एक और इन्फॉर्मेशन है कि हमने इन सब परीक्षाओं के लिए, जैसे पटवारी है, पुलिस है, इनके लिए व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया हुआ है। अभी उसमें लगभग सोलह स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, है ना। टू हंड्रेड मंथली हम फीस लेते हैं और उसमें फिफ्टी क्वेश्चन दिए जाते हैं वैसे पर डे, और संडे का पेपर उसमें हंड्रेड मार्क्स का होता है, ठीक है। इसके अलावा एक और है जो पीसीएस मेंस एग्जाम होना है, अब पीछे हो चुका है, तो लगभग तीन महीने का समय हमारे पास है, तो इसके लिए भी एक व्हाट्सएप ग्रुप शुरू किया जा रहा है, तो आप उसमें भी ऐड हो सकते हो, जिसका पीसीएस मेंस है या फर्स्ट टाइम है, या उनको हिंदी वाले पेपर तैयार करना है या जीएस वाला या मैथ्स वाला, साइंस वाला, तो वो कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Eight four three three four seven nine three zero six पर मैसेज करके या इंक्वायरी वो कर सकते हैं, बातचीत। अब देखते हैं सहायक लेखाकार जनपद गढ़वाल, तो पौड़ी को ही गढ़वाल लिखा जाता है, तेईस यहाँ पर वैकेंसी है, बारह अनारक्षित है इसमें से। ऊधम सिंह नगर में पंद्रह है, रुद्रप्रयाग में नौ है, पिथौरागढ़ में उन्नीस है, देहरादून में बीस है, ठीक है। बागेश्वर में ग्यारह, चमोली में पंद्रह, नैनीताल में नौ, हरिद्वार में सात। तो इस प्रकार से अलग-अलग जो है वैकेंसियाँ आपके सामने हैं, ठीक है। डिपार्टमेंट भी लिखे, उद्योग विभाग है, शहरी निदेशालय है, ठीक है, अभियोजन विभाग है, वन विभाग है, सूचना विभाग है। तो आप अपने हिसाब से, वो तो आपको डीवी के समय मिलेगा छांटने के लिए विभाग वगैरह, तो पहले बस आपको पेपर निकालना है, ठीक है। ये आपका दे रखा है कि फॉर्म आपको कैसे भरना है। लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ होगी, जो सफल अभ्यर्थियों का कंप्यूटर में हिंदी टंकण होगा और अभिलेख सत्यापन फिर किया जाएगा। अभ्यर्थी ध्यान रखें कि लिखित परीक्षा के बाद आवेदन पत्र की संनिरीक्षा के दौरान यदि ऑनलाइन आवेदन पत्र में दावे के सापेक्ष अभिलेख में कमी या असत्य पाया जाता है तो अनर्ह अभ्यर्थी की श्रेणी में उसे रखा जाएगा। अनर्ह अभ्यर्थियों की सूचना वेबसाइट पर दी जाएगी और उक्त हेतु सूचना डाक द्वारा प्रेषित नहीं की जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया आपके सारे इसमें पीडीएफ में इंफॉर्मेशन दी हुई है। चयनित अभ्यर्थियों के मूल शैक्षणिक और अन्य अभिलेखों से मिलान के सत्यापन के बाद ही चयन की संस्तुति शासन को प्रेषित की जाएगी। अगर आपने जो दावा किया है ऑनलाइन में कि भाई मैंने टेंथ तब किया है, ट्वेल्थ तब किया है, मेरा डोमिसाइल यहाँ का है, जो भी डॉक्यूमेंट आपने मेंशन किए हैं वो आपके ओरिजिनल जब वेरीफाई हो जाएंगे तब आयोग आपके चयन की संस्तुति शासन को यानी सरकार को भेजेगा। तो सचिव हैं गिरधारी सिंह रावत, उनके हस्ताक्षर और इसमें।
परीक्षा केंद्र तेरह के तेरह जनपदों में है, ठीक है। पाठ्यक्रम जो इसमें दिया है देखो, एक है वाणिज्य, प्रबंधन और सामान्य हिंदी, ठीक है। तो आप सामान्य हिंदी के लिए हमारे साथ जुड़ सकते हो। वाणिज्य वाला तो हम नहीं करवाएंगे, लेकिन सामान्य हिंदी का जो सिलेबस है वो वाला करवाएंगे। तो इसमें देखो ये सब दे रखा है किस प्रकार से आपको प्रमाण पत्र का प्रारूप क्या होगा। हर प्रमाण पत्र का प्रारूप भी आपका इसी प्रकार का होना चाहिए। तो आपके जो हिंदी का है सेक्शन है देखो वो दे रखा है, ठीक है। इसका एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है वाला। विलोम शब्द, विलोम इसमें तीन अंक के आएंगे आपके, वर्तनी शुद्धि तीन अंक आएगी, अनेक शब्दों के लिए तीन अंक, तत्सम तद्भव भी चार, विशेषण विशेष्य तीन और पर्यायवाची चार। तो सामान्य इसमें रहेगा, बस आपका हिंदी व्याकरण ये सब मजबूत होना चाहिए जो जो इसमें दिया है टॉपिक, ठीक है। तो अभी के लिए इतनी जानकारी है, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।